दिल्ली की अर्विंद केजरिवाल सरकार अब एक नए विबाद में फस्तीद दिख रही है आरोप है कि मुख्यमंत्री आवास पर राजी के चीफ सेकरेटरी अंसुप्रकास के साथ हाथा पाई की गई है हाला कि सीम केजरिवाल के ओफिस ने ऐसी किसी भी घटना से साफ तोर पर इनकार किया है चीफ सेकरेटरी ने आम आदमी पार्टी के विधाय को पर थपड़ मारने और अपसब्द का प्रियोग करने का आरोप लगाया है यह सब कुछ सीम की मौजूदगी में हुआ जिसकी वज़े से दिल्ली सरकार को विपच्छ का तगड़ा विरोध भी छेलना पड़ रहा है वहीं आप नेताओं का कहना है कि मुक्य सचिव के साथ हाथा पाई की बात सरासर गलत है साथ ही आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि मुक्य सचिव ने कुछ विधायकों के खिलाफ अभद्र भासा का प्रियोग किया और बिना सवालों के जबाब दिये वहां से चले गए इस मौके पर दिल्ली भाजपा प्रदेश अध्यच मनोज तीवारी ने केजरिवाल पर निसाना साथते हुए कहा कि मुझे ये लगता है कि मुक्य सचिव के साथ मारपीट पूर्वन्योजित थी अगर ऐसा नहीं था तो मुक्य सचिव को बारा बजे रात ने बुलाने की क्या जरूरत थी साथ ही उन्होंने मामले की जांच की मांग भी की है जबकि दिल्ली कॉंग्रेस अध्यच अजे माकन ने आम आदमी पार्टी और केजरिवाल सरकार पर आरोप लगाया है कि आप सरकार निकम्मी है सीम के सामने चीफ सेकरेटरी को बिधाय को द्वारा पीटा जाना दुर्भाग गिपूर है और यह सरकारी सफलताओं से लोगों का ध्यान भटकाने का तरीका है